दोस्तों सीमा हैदर के बाद अब एक और मुस्लिम महिला भारत मा चुकी है सीमा हैदर पाकिस्तान से भारत माई थी लेकिन ये महिला बागला देश से चलकर भारत माई है सीमा हैदर के और इस महिला के भारत में आने में दो बड़े अंतर है सीमा हेदर लेगल तरीके से भारत माय थी। लेकिन ये महिला लीगल तरीके से याने की पासपोर्ट और वीजा के साथ भारत माय थी। लेकिन ये महिला एक बच्चे को लेकर भारत माई है और एक खास बात ये भी है कि सीमा हैदर के बच्चों का पिता इस समय पाकिस्तान में है जबकि इस महिला की गोत में जो बच्चा है उसका पिता भारत का ही रहने वाला है हमारे ही देश का रहने वाला है ये पूरा मामला क कि यह बंगला देश में ही रहे बताया जाता है कि इसी बीच एक लड़की से इनकी वहां दोस्ती हो गई और 14 आपराइल 2020 को इस लड़की के साथ सौरभकां तिवारी ने निकाह कर लिया और निकाह करने के दिन बाद सौरबकान तिवारी बंगला देश में ही रहे लेकिन वहां से इस लड़की को बगैर बताए वो भारत में आ गए हो सकता है कि इन दोनों की फोन पर भी बात हुई हो और सौरबकान तिवारी ने वापिस बंगला देश लोटने का आश्वासन दिया हो बंगला देश लोटने के आश्वासन के बाद ये महिला सौरबकान तिवारी का वर्सों इंतिजार करती रही और जब इसके सबर का बान तूट गया तो ये महिला 21 अगस्त को भारत में आ गई और भारत में अपने बच्चे को भी साथ लेकर आई है इस महिला का साथ तोर पर ये कहना है कि सौरबकान तिवारी ने इसके साथ जीने और मरने की कस्में खाई थी सौरबकान तिवारी के आजाने के बाद इस महिला के दोरा एक बच्चे को जनम दिया गया और अव्य बच्चा अभी काफी बड़ा हो चुका है और महिला की गोद में आप इस बच्चे को देख पा रहे होंगे दोस्तों आपको बता दे कि ये महिला सौरबकान तिवारी को खोशते खोशते भारत मा चुकी है जैसे ये भारत माई और इस पूरे मामले की जानकारी पुलिस को ही तो पुलिस ने इस महिला और इसके बच्चे को अपने शिरुक्षा में ले लिया है फिलहाल इस महिला की किसी भी पत्रकार से बात नहीं कराई जा रही है इस महिला गे छोटा सा बैर है जिसको हम आपको इसी वीडियो में सुनाने वाले हैं